Hello guys and welcome back to channel Life Stuff Hub and I am Haider with you. And आज मैं आपके साथ एक बहुत ही अच्छा टॉपिक शेयर करने वाला हूँ, ठीक है, एक न्यूज़ भी बताने वाला हूँ, ठीक है। तो मेरे साथ बने रहिए और अगर मेरे चैनल की वीडियोस आपको पसंद आती है तो सब्सक्राइब करना ना भूलें और give me a big thumbs up on my video, ठीक है। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहला अपडेट तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि कल शाम को YouTube ने मेरा जो Adsense account है वो 30 days के लिए ब्लॉक कर दिया है, सस्पेंड कर दिया है, टेम्परेरी ब्लॉक है दोस्तों। तो YouTube ने ऐसा क्यों किया है मैं आपको इसका रीज़न बताता हूँ। तो दोस्तों आपको ये बात तो पता है कि आपको YouTube किस चीज़ के पैसे देता है। आपको पैसे एडवर्टीजमेंट के दिए जाते हैं, आपकी वीडियोस के नहीं दिए जाते, ठीक है। आपकी जो वीडियोस हैं उस पर जितने एड चलते हैं, ठीक है, वो तो इम्प्रेशन कहलाते हैं और उस इम्प्रेशन पे जितनी बार क्लिक होता है, CPC cost per click, उस चीज के आपको पैसे दिए जाते हैं। मान लीजिए आपके वीडियोस हैं उस पर 1000 टाइम एड चले, ठीक है, वो तो हो गए आपके इम्प्रेशन, ठीक है, 1000 टाइम एड चले और उसके बाद उस पर 100 क्लिक्स हुए, ठीक है, तो उन 100 क्लिक के आपको पैसे दिए जाएंगे, ना कि वो 1000 इंप्रेशन के जो 1000 बार आपका एड चला है, ठीक है। तो दोस्तों कई बार होता क्या है कि कई सारे पब्लिशर्स ऐसे होते हैं जो कि अपनी जो वीडियोस है उस पर जो एड चल रहे हैं वो खुद ही उन एड्स पर क्लिक करते हैं और अपने Adsense account का बैलेंस बढ़ाते रहते हैं। जैसे कि यही चीज मेरे साथ हुई है, मैंने भी गलती से अपने जो वीडियोस हैं उस पर जो एड चल रहे थे उन पर बार बार क्लिक किया, तो इसी के चलते YouTube ने मेरा Adsense account 30 दिन के लिए ब्लॉक कर दिया है, सस्पेंड कर दिया है। तो दोस्तों ये बहुत ही दुखद बात है कि अब मेरे 30 दिन तक मेरे वीडियोस पे कोई भी एड सर्व नहीं होगा, कोई भी एड नहीं आएगा और 30 दिन तक के लिए मेरी YouTube earning रुक गई है। तो दोस्तों मैं आपको यही बताना चाहता हूँ कि प्लीज आप ऐसी गलती ना करिए, ठीक है। ये गलती जो होती है, ये छोटी छोटी गलतियां होती है, ये आपके जो YouTube channel है उसको भी सस्पेंड करवा सकती हैं। जैसे कि मान लीजिए इनवैलिड क्लिक्स एक्टिविटीज है और कॉपीराइट कंटेंट है, ये आपके YouTube channel को बिल्कुल सस्पेंड करवा सकती हैं। अभी एक अपडेट और देना चाहता हूं कि अभी एक YouTube पर एक चैनल था टॉप ब्रेकिंग न्यूज करके, ठीक है, उसके 1 मिलियन सब्सक्राइबर्स थे, 1 मिलियन से भी ज्यादा सब्सक्राइबर्स थे और करोड़ों में उसके व्यूज थे। तो YouTube ने उसका जो चैनल है वो सस्पेंड कर दिया है, क्योंकि दोस्तों वो जो चैनल था वो काफी सारी फेक न्यूज वहां पर अपलोड करता था। दोस्तों इसी के चलते YouTube ने टॉप ब्रेकिंग न्यूज चैनल को सस्पेंड कर दिया है। अब आप खुद सोच सकते हैं कि YouTube कितना ज्यादा हार्ड हो गया है, सख्त हो गया है अपने कंटेंट को लेकर, अपने पब्लिशर्स के कंटेंट को लेकर और एडवर्टीजमेंट को लेकर। तो दोस्तों बिल्कुल ऑनेस्टली आप यूट्यूब पर काम करते रहें और ऐसे किसी भी शॉर्टकट वे का यूज ना करें जिससे कि आपको नुकसान उठाना पड़े, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों मेरा जो Adsense account है वो 30 डेज के लिए ब्लॉक कर दिया है यूट्यूब ने, ठीक है। और 30 दिन तक मुझे कुछ भी अर्निंग्स नहीं होगी यहाँ से, क्योंकि मेरी वीडियो पर एड नहीं आएंगे। लेकिन कुछ सवालों के जवाब मैं आपको बताना चाहता हूँ, क्योंकि बहुत से लोग ऐसे होते हैं जो ये वीडियो देखकर उनके दिमाग में कई सारे सवाल उठेंगे। तो दोस्तों सबसे पहला सवाल कि क्या ये टेम्परेरी है या परमानेंट है? तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूँ कि ये सिर्फ एक छोटी सी सजा के तौर पर है। यूट्यूब में जब आप कोई गलती करते हैं तो यूट्यूब आपको टेम्परेरी कोई सजा देता है। तो 30 दिन तक जो मेरा अकाउंट ब्लॉक हुआ है वो सिर्फ 30 दिन तक रहेगा। आफ्टर 30 डेज जो मेरे वीडियोस पर ऑटोमेटिकली एड आने स्टार्ट हो जाएंगे और मुझे वापस से अर्निंग्स स्टार्ट हो जाएगी। ये टेम्परेरी होता है 30 दिन तक के लिए। 30 दिन तक कोई एड नहीं आएंगे, कोई एड सर्व नहीं की जाएंगे, कोई अर्निंग्स नहीं होगी। 30 दिन के बाद ऑटोमेटिकली यूट्यूब मेरे अकाउंट को फिर से रिव्यू करेगा। मतलब कि कोई गलती अगर इसके अलावा और कुछ भी गलती हुई तो 30 दिन के बाद भी मेरे वीडियोस पर एड सर्व नहीं की जाएंगे। लेकिन 30 दिन के बाद कुछ भी गलती नहीं हुई, कॉपीराइट कंटेंट नहीं हुआ या फिर कोई भी मिस्टेक नहीं पाई गई तो ऑटोमेटिकली यूट्यूब मेरे अकाउंट को फिर से एड सर्व कर देगा और मेरे वीडियोस पर फिर से अर्निंग्स होने शुरू हो जाएंगी। तो दोस्तों बस मैं यही चाहता हूं कि आप ऐसी गलती ना करें जिससे कि आपको यूट्यूब पर कुछ ना कुछ नुकसान हो जाए, ठीक है, और ये फिर आपका अकाउंट जो है वो सस्पेंड हो जाए, ठीक है। तो दोस्तों इसके अलावा मैं एक अपडेट और देना चाहता हूं आपको कि यूट्यूब के अभी नया एल्गोरिदम के अकॉर्डिंग यूट्यूब ने मोनेटाइजेशन के लिए 3 कैटेगरीज कर दी हैं। पहले तो आपने देखा होगा कि जब हम अपना हमारी जो वीडियो है वो जब अपलोड करते थे और उसको मोनेटाइज करते थे एड्स के साथ, तो उस पर ग्रीन कलर का डॉलर का साइन आता था, ठीक है। लेकिन यूट्यूब ने अब 3 कैटेगरी उसमें कर दी है, एक तो ग्रीन, येलो और ब्लैक, ठीक है। ग्रीन कलर की जो कैटेगरी है डॉलर्स की, वो मैं आपको बताता हूँ कि ऐसा यूट्यूब ने क्यों किया है। क्योंकि यूट्यूब के कुछ जो एडवर्टीजमेंट यहाँ पर देते थे, ठीक है, यूट्यूब एक बहुत अच्छा प्लेटफॉर्म है एडवर्टीजमेंट देने का और कई सारे कंपनीज हैं वो अपने एडवर्टीजमेंट यूट्यूब पर देती थी, ठीक है। लेकिन अब जो एडवर्टीजर्स हैं वो कई सारे एड्स, कई सारी वीडियोस को सर्व नहीं करना चाहते, ठीक है। तो यूट्यूब ने एक इसके लिए एक बहुत अच्छी व्यवस्था की है। जो एडवर्टीजर्स ज्यादा एड्स किसी वीडियो को सर्व करना चाहते हैं, मतलब कि जिस वीडियो पे ज्यादा एड सर्व किए जाएंगे उस पे ग्रीन डॉलर का साइन आएगा, जिस पे लिमिटेड एड्स आएंगे उस पे येलो डॉलर का साइन आएगा, ठीक है, और जिस पे ब्लैक डॉलर का साइन आएगा जिस वीडियो पे, आप भी चेक कर सकते हैं, ये बिल्कुल हो गया है। मेरी वीडियो पे भी दो वीडियो पे येलो डॉलर का साइन है, मतलब कि मेरी जो दो वीडियोस हैं उस पर लिमिटेड एड्स आएंगे, और जिस पे ब्लैक डॉलर का साइन है उस पे नो एड, मतलब कि कोई भी एड सर्व नहीं किया जाएगा, क्योंकि वो कम्युनिटी गाइडलाइंस को फॉलो नहीं करते, एडवर्टीजमेंट फ्रेंडली नहीं है वो कंटेंट, तो इसलिए उस पर ब्लैक डॉलर का साइन आएगा, तो उस पर मोनेटाइजेशन जो है वो बिल्कुल डिसेबल कर दिया जाएगा। तो दोस्तों ये यूट्यूब का नया अपडेट है और ये वीडियो में इतना ही। I hope आपको ये वीडियो पसंद आया हो, और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इसको एक बहुत बड़ा लाइक they दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए इसी तरह के अपडेट्स के लिए, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोस लाता रहता हूँ। और मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।